अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, देख रहे हैं एक नया टॉपिक दिखाई दे रहा है, सम इंपॉर्टेंट टर्म्स, कुछ कुछ टर्म्स वगैरह, reverse osmosis, hypertonic, hypotonic, isotonic, इनके बारे में बात करेंगे। पहले यहाँ डिस्कस करते हैं Reverse osmosis. Osmosis समझ में आ रहा है, उसी का उल्टा हो गया यहाँ पर Reverse osmosis. थोड़ा सा फिर से osmosis को समझाते हैं, यहाँ ध्यान देना। सिंपल डायग्राम बना रहे हैं। ये इस जगह पर सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, यहाँ दो सॉल्यूशन है जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से सेपरेटेड है। यहाँ इस जगह पर लोअर कंसंट्रेशन है और यहाँ पर ये हायर कंसंट्रेशन। नॉर्मल कंडीशन में हम लोग क्या पढ़े हैं, मूवमेंट होता है सॉल्वेंट का from lower concentration to higher concentration through semi permeable membrane. इस फेनोमेनन को osmosis कहा जाता है। इस osmosis को अगर हम रोकना चाहते हैं तो अपनी तरफ से हमें यहाँ से हायर सॉल्यूशन की तरफ से एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है, और यहाँ ये जो प्रेशर अप्लाई करते हैं that pressure is called osmotic pressure. Definition क्या आया था? The external pressure applied from the side of higher concentration of solution to just prevent the osmosis is called osmotic pressure. अब जरा सोच करके देखो, लोअर से हायर की तरफ में वाटर जाना चाहता है और इसको हम रोकना चाहते हैं, ये जिस प्रेशर से ऊपर की तरफ में जा रहा है हम उतना ही प्रेशर डाल रहे हैं, ये रुका हुआ है। लेकिन आप इमेजिन करो कि आप अपनी तरफ से ज़्यादा प्रेशर डाल दिए तो अब क्या होगा, उल्टा मूव कर जाएगा। यानी कि इस कंडीशन में सॉल्वेंट का मूवमेंट हायर कंसंट्रेशन से कहाँ चला जाएगा, लोअर कंसंट्रेशन। लेकिन ये कब होगा, जब आपके द्वारा अप्लाइड एक्सटर्नल प्रेशर का वैल्यू ऑस्मोटिक प्रेशर से क्या हो जाए, ज़्यादा हो जाए। जैसे हम लोग अपने घर फैमिली में देखते हैं, कोई छोटा बच्चा है तो आपको धक्का देता है, तो धक्का देता है तो आपको अपनी जगह पे खड़ा रहने के लिए उसके फोर्स के बराबर का अपनी तरफ से फोर्स अप्लाई करना पड़ता है। तो आप खड़े हैं, वो जितना ज़्यादा देता है आप भी, आप भी अपोजिंग तरफ से उतना ही लगाते हैं। सामने में बच्चा है, लेकिन अगर मान लें कि कभी आप चिढ़ गए या देखते हो कि उसी से थोड़ा सा बड़ा बच्चा है, उसके साथ में भी वही वो अप्लाई करना चाह रहा है कि जो कि बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड नहीं है, तो उसको वो धक्का देगा, उससे कहीं ज़्यादा धक्का ही दे देगा, तो जो छोटा बच्चा है वो क्या हो जाएगा, गिर जाएगा, क्योंकि उसने अप्लाइड प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर अप्लाई कर दिया। उसी तरीके से if the external pressure applied from the side of higher concentration of solution is greater than osmotic pressure, then the movement of solvent take place from higher concentration to lower concentration, and that phenomenon is called reverse osmosis. ये Reverse osmosis होता है इसके एप्लीकेशन में आता है डीसैलिनेशन ऑफ सी वाटर। समुद्र के पानी में ज़्यादा नमक है और उसे हमें पीने के लायक बनाना है, तो यहाँ रख देंगे हायर कंसंट्रेशन में समुद्र का पानी, ठीक है। इस तरफ से प्रेशर अप्लाई करेंगे, तो ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है तो सॉल्यूट को तो जाने नहीं देगा, तो सिर्फ किसको जाने देगा ये सॉल्वेंट। सॉल्वेंट यानी कि सिर्फ क्या पार कर रहा है, वाटर। तो यहाँ वाटर आ जाएगा, साल्ट यहीं बचा हुआ रह जाएगा। अब ये वाटर लोअर कंसंट्रेशन का जो हम यूज कर सकते हैं। ऐसा ही हमारे घर में भी वाटर प्यूरीफायर में लगा होता है, जिसे हम लोग आरओ कहते हैं। सुने ना आरओ, ठीक है, कि हाँ आप जो प्यूरीफायर ले आए हैं वो आरओ है, आरओ का पानी पी रहे हैं। तो आरओ है क्या? आरओ इज Reverse Osmosis, यानी कि आप जो नॉर्मल वाटर आप जो सप्लाई कर रहे हैं उसमें से आरओ का टेस्ट जो अलग होता है। वो काम क्या करता है, अगर टेक्नीशियन आपके घर में आता है बनाने के लिए आरओ, तो आपको पानी टेस्ट करने के लिए देता है, बोलता है कि पी करके देखिए इसको, और आप ज़्यादा इसका टेस्ट इनहेंस करना चाहते हैं या और मीठा करना चाहते हैं। तो आप कहते हो कि नहीं आरओ यूज कर रहे हैं तो पानी पीने से लगे कि आरओ का पानी है, ठीक है। यानी अब वो क्या करेगा, वो प्रेशर ये बढ़ाता है, वहाँ से जो नट करता है इलेक्ट्रॉनिक है, ये प्रेशर बढ़ाता है। वहाँ पर हम लोग ये वाला पानी नहीं पीते हैं, हम ये वाला पानी पीते हैं। सोच करके देखो ना, आरओ के पानी का टेस्ट जो है वो बदल जाता है, जबकि पानी तो वही नल वाला है। तो वो काम क्या करता है, आप जो आरओ का पानी यूज करते हैं उसमें मिनरल्स का परसेंटेज ज़्यादा हो गया। तो मिनरल्स का परसेंटेज कैसे ज़्यादा हुआ, ये टैप वाटर यहाँ पे आ गया, नॉर्मल वाटर, फिल्टर वगैरह होने के बाद में, यूवी वगैरह फिल्टर वगैरह सब होने के बाद में, अब जब यहाँ पहुँचा तो ये प्रेशर अप्लाई करेगा, तो प्रेशर अप्लाई करेगा तो पानी तो निकल गया, लेकिन इसमें जो डिजॉल्व्ड मिनरल और साल्ट है वो यहीं बचा हुआ रह गया। तो जितना ज़्यादा प्रेशर आप अप्लाई करोगे उतना ही ज़्यादा मिनरल्स इसमें आएगा और उतना ज़्यादा आपका खारा होना शुरू हो जाएगा, वो पानी का टेस्ट जो उतना ही ज़्यादा वो आपका बढ़ने लगेगा खारापन की तरफ में। तो कुछ लोग को वो ज़्यादा पसंद है, इसलिए आप देखते हो कि कई बार में कि पानी निकल रहा होता है वाटर प्योरीफायर से, तो ये वाला पानी निकल रहा होता है। अगर आपका बहुत ज़्यादा इसका प्रेशर बढ़ाया हुआ है तो एक गिलास पानी आप लेंगे तो दो गिलास पानी जो है आपका बर्बाद होगा, क्योंकि उसी दो गिलास में से उसको पानी को निकाल करके बाहर और उसके साल्ट को आपको दे दिया गया है, मिनरल्स को बढ़ा दिया गया है, ताकि आपका टेस्ट जो है वो इसमें बढ़ा हुआ फील हो बाकी नॉर्मल वाटर के रिस्पेक्ट में। देखिए लिखवाते हैं इसको। चलो यहाँ देखो, ये टर्म है isotonic solution है, Hypertonic है, hypotonic solution. इन तीनों को हम लोग एक ही जगह पर डिस्कस कर लेते हैं। isotonic, Hypertonic और hypotonic क्या है जो यहाँ बोर्ड पर देखना ध्यान से। अभी तक कितना सीखे हो आप वो भी टेस्ट हो जाएगा यहाँ पर। ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, इस जगह पर सपोज 0.1 मोलर ग्लूकोज है और इस जगह पर 0.1 मोलर यूरिया है। ठीक, एक तरफ में ग्लूकोज है, दूसरी तरफ में यूरिया है। यहाँ 0.1 मोलर है, यहाँ भी 0.1 मोलर, एक ही कंटेनर में सेपरेट किया हुआ है। तो आप बता सकते हो किसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा और किसका कम होगा? ग्लूकोज का ज़्यादा होगा या यूरिया का ज़्यादा होगा? दोनों का क्या है? सेम है। अरे दिख रहा है 0.1 मोलर और ये 0.1 मोलर, तो दोनों का कंसंट्रेशन क्या है? सेम है। सोच के देखो कि क्या कुछ पूछते हैं और कैसे आप रिस्पॉन्ड करते हो। हम पूछ रहे हैं कि बताओ जी अभी दिन है कि रात है, अब तुम चुप। बोले देखो बॉल भी जल रहा है, अंधेरा भी है, अब बताओ कि ये दिन है कि रात है, चुप है। अब इसको दिन वो यहाँ लिखा हुआ है 0.1 मोलर, ये भी लिखा हुआ है 0.1 मोलर, तो दोनों का कंसंट्रेशन वैल्यू क्या है? सेम है। और जब कंसंट्रेशन सेम है तो दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर वैल्यू भी क्या होगा? सेम होगा। वैसे सॉल्यूशन को isotonic solution कहा जाता है। यानी isotonic solution वैसे सॉल्यूशन को कहते हैं जिसके ऑस्मोटिक प्रेशर का वैल्यू सेम हो, जिनका कंसंट्रेशन वैल्यू सेम हो। अगर उन्हें सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन से सेपरेट कर दिया जाए तो सॉल्वेंट का मूवमेंट नहीं होगा, क्योंकि सॉल्वेंट का मूवमेंट होता है from lower concentration to higher concentration, और यहाँ पर दोनों का कंसंट्रेशन वैल्यू क्या है? सेम है, यानी यहाँ कहीं मूवमेंट नहीं होगा। अब दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पर सपोज 0.1 मोलर ग्लूकोज है और यहाँ पर 0.1 मोलर, 0.1 की जगह 0.2 कर दिए, 0.2 मोलर क्या हो गया? इसको सेपरेट किया गया यहाँ पर किससे? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से। अब आप बताओ इन दोनों में किनका कंसंट्रेशन ज़्यादा है? यूरिया का ज़्यादा है, तो सॉल्वेंट का मूवमेंट होगा। ये हो गया लोअर कंसंट्रेशन और ये हो गया हायर कंसंट्रेशन। यहाँ हो गया लोअर कंसंट्रेशन और इस जगह पर हो गया ये हायर कंसंट्रेशन। तो बताओ तो सॉल्वेंट का मूवमेंट कहाँ से कहाँ होगा? ग्लूकोज से यूरिया होगा या यूरिया से ग्लूकोज होगा? osmosis में क्या होता है, लोअर टू हायर या हायर टू लोअर? है?
osmosis का मतलब होता है movement of solvent from lower concentration to higher concentration. Diffusion में मूवमेंट होता है हायर टू लोअर। देखो ना, अभी तो हम लोग डिस्कस किए थे यहाँ पर कि नॉर्मल कंडीशन में मूवमेंट कहाँ से कहाँ होता है, लोअर से हायर, और जब आप प्रेशर ज़्यादा अप्लाई करते हैं तब मूवमेंट होता है हायर टू लोअर। अगर हायर टू लोअर हो रहा है, आप कोई एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ osmosis नहीं, वहाँ पर डिफ्यूजन हो रहा है, जो कि पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे। तो अब इस वाले पार्ट पर आ रहे हैं कि यहाँ मूवमेंट होता ग्लूकोज से किसकी तरफ में, यूरिया की तरफ में। तो यहाँ चूंकि कंसंट्रेशन अलग-अलग है इसलिए दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर वैल्यू भी अलग-अलग होगा। जिसका जितना ज़्यादा कंसंट्रेशन उसका उतना ही ज़्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर। यानी यहाँ कह सकते हो आप कि ऑस्मोटिक प्रेशर ग्लूकोज के रिस्पेक्ट में ऑस्मोटिक प्रेशर किसका ज़्यादा है, यूरिया का। अब जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर का वैल्यू कम है उसे कहा जाता है hypotonic solution, hypotonic. और जहां जिनका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर का वैल्यू ज़्यादा होगा, उन्हें कहा जाएगा hypertonic solution. फिर से मिला करके देखते हैं। Isotonic solutions are solutions having equal concentration and have equal osmotic pressure. Osmosis not take place in such solution. If two solutions having different concentration are separated by semi-permeable membrane, then osmosis take place. In such condition, the solution which has lower concentration is called hypotonic, while the solution which has higher concentration is called hypertonic. जिनका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा वो हाइपर और जिनका कंसंट्रेशन कम होगा वो हाइपो। अब आप एक बात बताओ, आइए देखते होंगे कि कोई फैमिली मेम्बर में कभी कोई बीमार पड़ जाते हैं, डिहाइड्रेशन हो जाता है, डॉक्टर के पास में जाते हैं तो कहता है कि पानी चढ़ाना पड़ेगा। तो अब आप बताओ तो कि वो पानी जो चढ़ाया जाता है तो नॉर्मल टैप वाटर होता है या डिस्टिल वाटर होता है? डिस्टिल वाटर होता है। डिस्टिल वाटर नहीं होता है। डिस्टिल वाटर जो है वो बैटरी में डाला जाता है, मिनरल वाटर भी नहीं कह सकते हैं, वहाँ उसको सलाइन वाटर कहा जाता है, ग्लूकोज वाटर कह सकते हैं, वो सलाइन होता है। अब उसके बारे में समझो आप यहाँ पर, हैं नॉर्मल अब पी सकते हो, पी सकते हो, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो सलाइन वाटर है। अब और उसी में जो बाकी का जो मेडिसिन का जरूरत पड़ता है तो डॉक्टर उसमें इंजेक्शन डाल देते हैं। अब वो जो डाला जाता है वो आपके वेन में डाला जाता है। अब वो वेन में डाला जाता है और वेन में पहले से ऑलरेडी क्या मूव करा है, ब्लड। ब्लड सेल का सेल वाल भी सेमी परमेबल नेचर का होता है। तो जो सलाइन वाटर चढ़ाया जाता है, हमारे ब्लड का कंसंट्रेशन होता है 0.5% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, और जो सलाइन वाटर होता है उसका कंसंट्रेशन भी मेंटेन किया जाता है 0.5% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू।
अगर ये 0.5% से ज़्यादा या कम हो गया, अभी दोनों का बराबर बराबर है, तो दोनों isotonic के जैसा बिहेव करेगा। तो वाटर भी वेन में ही मूव कर रहा है, ब्लड भी वेन में ही मूव कर रहा है, ब्लड को भी अफेक्शन नहीं हो रहा है कुछ, और ना तो पानी को होगा। शरीर में जहां पानी का जरूरत होगा वो पानी यूज हो जाएगा, जहां ब्लड का जरूरत पड़ेगा वो ब्लड का यूज हो जाएगा। लेकिन अगर इसका कंसंट्रेशन चेंज कर दिया गया किसी भी वजह से, तब वहां पे गड़बड़ हो जाएगा। जरा सोच करके देखो कि सलाइन वाटर को आपने डाइल्यूट कर दिया, सलाइन वाटर को आपने डाइल्यूट कर दिया, यहां पर ये आपका ब्लड सेल है, इस ब्लड सेल का कंसंट्रेशन है 0.5 और जो वाटर यहाँ मूव कर रहा है इसका कंसंट्रेशन आपने कम कर दिया 0.4। अब जरा सोचो, डाइल्यूट हो गया। अब यहाँ पर ये बाहर में कंसंट्रेशन कम है और अंदर में कंसंट्रेशन क्या है, ज़्यादा है, तो यहाँ से मूवमेंट होगा from lower concentration to higher concentration. और इस कंडीशन में अब आपका ब्लड सेल जो धीरे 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 स्वेल करने लगेगा और हो सकता है कि फाइनली बर्स्ट कर जाए। लोअर कंसंट्रेशन में डाल दिए, इसका मतलब ये जो सॉल्यूशन है वो किस नेचर का है, hypotonic नेचर का है। वहीं इसी का ठीक उल्टा, अगर ब्लड सेल को डाल देते Hypertonic solution में, यानी जिनका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यहां पर इस जगह पर डायग्राम बनाते हैं इसका, ब्लड सेल या एक्सपेरिमेंट के लिए एग सेल भी लिया जाता है। एग सेल में कौन सा एग सेल जो समझो, कच्चा अंडा देखे हैं, अंडा बॉयल करने के बाद में कभी आप छिलका हटाए होंगे तो एक ट्रांसपेरेंट जैसा पतला सा झिल्ली दिखाई देता होगा, वो सेमी परमेबल नेचर का होता है, यानी वो जैसे अभी सेमी परमेबल देखे उसका उसके जैसा वो बिहेव करता है। तो एक्टिविटी या एक्सपेरिमेंट के लिए क्या किया जाता है, कच्चे अंडे को डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डाल देते हैं, कुछ देर तक आप उसको छोड़ देंगे, तो छोड़ देंगे तो जो अंडा का ऊपर वाला वाइट हार्ड लेयर जो दिख रहा है वो कैल्शियम कार्बोनेट के नेचर का है, वो उसमें डिजोल्व हो जाएगा। जर्क देंगे तो ये वाइट पार्ट हट जाएगा, लेकिन लिक्विड बाहर नहीं आएगा, वो लिक्विड उस पतले झिल्ली से जो घिरा हुआ रह जाएगा और वो अब आपके एक्टिविटी के लिए तैयार हो गया। अब क्वेश्चन कैसे पूछता है, जो क्वेश्चन ये पूछा कि अगर इस एग सेल को डाल दिया गया Hypertonic solution में, जो पूछेंगे वो बताओगे तो फिर बाकी आप यहां तक पहुंच जाओगे। Hypertonic solution, आप बताओ Hypertonic में कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है या कम होता है? ज़्यादा होता है। ऐसा भी याद रखना, हाइपर कई बार में हम लोग बोलते भी हैं, सामने वाला ज़्यादा गुस्सा हो रहा है, बोलते क्या इतना हाइपर हो रहा है, ठीक है, क्यों ज़्यादा गुस्सा हो रहा है, तो हाइपर का मतलब ज़्यादा हो गया, बस इतने से याद रख लोगे आप, ठीक है। तो इसको डाल दिया गया Hypertonic solution में, इसका मतलब यहाँ पर ये हायर कंसंट्रेशन हो गया और इस एग सेल का कंसंट्रेशन क्या है, लो।
मूवमेंट होता है सॉल्वेंट का from lower concentration to higher concentration. तो जब यहाँ ये लोअर कंसंट्रेशन से हायर की तरफ में मूव करने लगेगा, यहाँ मूव करने लगेगा, तो धीरे धीरे ये एग सेल या ब्लड सेल क्या करने लगेगा, श्रिंक करने लगेगा। यानी अगर Hypertonic solution में डाल दिए, Hypertonic में, हायर कंसंट्रेशन में, तो ब्लड सेल आपका श्रिंक करने लगेगा। लेकिन वही अगर आप hypotonic में डाल दिए, यहां पर ये आपका ब्लड सेल है या एग सेल है, यहां पर डाला गया ये लोअर कंसंट्रेशन है और इसका कंसंट्रेशन क्या है, हायर। लोअर कंसंट्रेशन कहने का मतलब कौन सा सॉल्यूशन, Hypotonic solution. तो यहाँ लोअर से हायर की तरफ में मूव करने लगेगा और ऐसे कंडीशन में आपका ब्लड सेल या एग सेल ये क्या करेगा, स्वेल करेगा। और ये बोर्ड का पूछा हुआ बहुत और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहाँ सिंपल यही कहेगा, if a blood cell is placed in hypertonic solution what will happen, और ऑप्शन दिया हुआ है it will swell, it will shrink, nothing will happen, ठीक है, इस तरीके से करके वहां पर तो आपको ये कंसेप्ट आपका हेल्प करेगा। अब इसको सबको लिखवा देते हैं।
Thanks for watching this video.